महरास्टर के चंदरपूर में एक ऐसे कुद्रत का करिश्मा देखने को मिल रहा है जिसे देख कर हर कोई हैरान है यह एक ऐसी चमतकारिक बोरविल है जिसमें बिना किसी उपकरन लगाए 24 घंटे पानी की मोटी धारा बह रही है चंदरपूर के मध्य चांदा के अंतरगत आने वाले मानोरा के कक्ष क्रमा 447 में बने नर्सरी में बोधों को पानी देने के लिए बोरविल खोदी गई थी बोरविल खोते ही ऐसा कुद्रत का करिश्मा देखने को मिला जिसे देख कर हर कोई हैरान है एक अपरिल का ये बोरविल खोदी गई थी तभी से इस बोरविल से लगादार पानी की मोटी धार बह रही है ना तो कोई मोटर लगाए गई है और नहीं कोई हैंट पम फिर भी पिछले 12 दिनों से लगादार बोरविल से पानी की मोटी धार बह रही है लोग इसे कुद्रत का करिश्मा कह रही है चंदरपूर देश में सबसे गर्म शहर में गिना जाता है गर्मी के दिनों में कई जगहों पर सूखा पड़ जाता है फिर भी यहां 40 फिट बोर्वेल खोदते ही पानी की बोचार शुरू हो गई वो भी बिना किसी उपकरन के फिलहाल यह बोर्वेल सभी के लिए चर्चा का विशह बनी हुई है लोग बोर्वेल को देखने दूर दूर से आ रही है अब यह चमतकारिक बोर्वेल वनवभाक के लिए वरदान साबित हो रही है बिना किसी उपकरन के 24 घंटे बहने वाले इस पोर्वेल के पानी का उपयोग नरसरी के लिए किया जाएगा साथ इस जंगल में पशुपक्षी और वने जीवों की प्यास बुझाने के लिए पानी का उपयोग किया जाएगा विशेशक्यों ने वेग्यानिक जानकारी दी है कि हजारों वर्षों से विभिन पर्तों में जमीन के नीचे जो पानी रिस्ता आया है वो पत्थरों के आंतरिक दबाओ के कारण इस तरह बाहर निकल रहा है हाइट्रोस्टेटिक परत के दबाओं से बनने वाले विशेश सरशना से ये पानी आसानी से निकल जाता है चंद्रपूर जिले के कनहार गाओं में वनवेभा की एक अन्य नरसरी में भी इसी तरह पोर्वेल से पानी निकलता है मानूरों की घटना इसी जिले में दूसरी घटना पताई जा रही है देश में ऐसे जलस्त्रोद दुरलब है चंद्रपूर जिले के पुंबुरुना तैसिल में फॉरेस्ट एक पेरिया में एक आर्टिजन वेल पाई गयी है आर्टिजन वेल उसे कहते हैं कि जिसमें से पानी अपने आप बाहर निकलता है उसे निकलने के लिए मोटर की आवशक्ता नहीं होती है इसका एक वग्यानी कारण भी है कि जमीन के अंदर जो जो जोग्रोफिकल स्ट्राटर जो होता है आर आवक हिए और उसके अंदर वह पाणी जमा होता है मति जब आशची का एक नहिकर शहरते हैं और फिर बरसो के बाद उसके ऊपर यहाट-ड्रॉप का दाट्र यह ज्यक्तल होता है याने पानी जमिन के अंदर ट्रैप होता है और वो ट्रैप हुआ पानी हजालों साल लाखों सालों वैसे जमा रहता है या फिर कहीं अंदर से उसको अगर स्प्रिंग मिलता है तो पानी वहां आते रहता है मगर्जब भी हम किसी वक्त एक आदी बहर वर वेल वहां खुदते हैं तो सड़नली वह जो यह उपर का पत्थर हम फोड़ते तो वह वहां का जो पानी है एकदम प्रेशर से बाहर आते रहता है क्योंकि यहां हम बहर वहां का तो वहटर लेवल पॉते हैं मगर बहार का जो वाटर लेवल एक दो किलोमेटर एरिया में जो होप शेप का जो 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 जब्ट OVER के स्टाटा बनता है वहां का prends प्रेशर वहां की जो हीड है वह जिएदा होती है पानी की तो इसलिए प्रेशर से जो पानी है वो वो ट्यूबेल से बहते रहता है और यहाँ पानी continuous भैते रहता है इसी चंद्रपूर जिले में कानारगा जो एरिया है वहाँ पी इस प्रकार की दो ट्यूबिल है कि जहां से पानी continuous आते रहता है क्यों चंद्रपूर जिले में हमारे यहाँ टेक्टोनिक प्लेट के मुमेंट के वज़े से इस प्रकार की जो चंद्रपूर के मानोरा से BCN News के लिए सुनील ताइड़े की exclusive report